हेलो दोस्तों, good morning, welcome back to my YouTube channel women diary. I hope आप सब ठीक होंगे, हम भी एकदम बढ़िया हैं। और आज है ट्यूसडे और अभी मैं बस जस्ट नहा धोकर फ्री हुई हूँ। मॉर्निंग का टाइम है, ग्यारह के बज रहे हैं, तो सारा काम मेरा फिनिश हो गया है। अभी थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकाल निकाला मैंने, तो मैंने सोचा है आज कि आज मुझे अपने पैरों के लिए क्रीम बनानी है। आपको भी दिखाऊंगी कैसे कैसे मैं बनाऊंगी। काफ़ी दिनों से सोच रही थी, क्योंकि आपको मैं बताऊं तो आजकल जो धूल मिट्टी होती है उससे मेरे पैर जो वो बहुत जल्दी फट जाते हैं। इतने मेरे सर्दियों में नहीं फटते, इतने मेरे आजकल फटते हैं पैर। तो फटी एड़ियाँ आपको पता है किसको पसंद नहीं होती हैं, क्योंकि फर्स्ट जो हमारी किसी की भी नज़र पड़ती है किसी के ऊपर, तो हमारे पैरों के ऊपर नज़र पड़ती है। तो काफ़ी मतलब अच्छा नहीं लगता है कि पैर फटे हों अगर, तो, तो देखने में बहुत ही एम्बेरसमेंट फील होता है। तो आप भी ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं इस क्रीम को, अगर आपके पैर भी फटते हैं, अपने रिलेटिव्स जिसका भी आपको लगता है कि उनको ज़रूरत है इस क्रीम की, तो ज़रूर से बनाइए। काफ़ी कुछ मैंने ट्राई किया था पहले, बट ये जो क्रीम है अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मतलब आपकी जो फटी एड़ियों वाली टेंशन है वो दूर हो जाएगी। तो दिखाती हूँ, पहले तो अपने पैरों की हालत आपको दिखा देती हूँ। अभी नहा धो के पैर साफ़ किए हैं मैंने, और नेल पेंट तो मैंने हाथों का भी निकाल लिया है और पैरों का भी, क्योंकि ऐसा होता है नेल्स का मैं आपको बताऊं तो इनको भी सांस लेने के लिए मतलब टाइम देना चाहिए। जैसे कभी-कभी जो है वो नेल्स को बिना नेल पेंट के भी छोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो जो नेल्स होते हैं वो पीले पीले पड़ जाते हैं, कुछ और सा ही कलर हो जाता है उनका। तो वो ज़रूरी बात है एक कि नेल्स को बिना नेल पेंट के भी ज़रूर से रखें आप कभी-कभी बीच में। तो अभी आपको दिखा देती हूँ मैं अपने पैरों की हालत क्या हुई है अभी तक। तो, तो ये देखिए मेरे पैरों की हालत, ये यहाँ से देखिए फटने लग गए अब। तो इनका इलाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया मुझे। तो मैंने ले लिया एक कंटेनर, यहाँ पर वैसलीन है, ये स्पून है, ये कोकोनट ऑयल है और ये है एलोवेरा जेल। टाइम से सोच रही थी बट आज मुझे बनानी है क्रीम, और डेली के डेली रात के टाइम हम इसको अप्लाई करेंगे। मतलब टू टाइम्स हम डे में इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने पैरों के ऊपर। अगर आपके पैर भी फटते हैं तो आप ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा। अभी मैं आपको बताती हूँ कैसे कैसे बनाना है हमें। तो अभी कर लेते हैं जल्दी से इंग्रेडिएंट जो है वो उनको मिक्स, फिर बनाते हैं क्रीम।
तो यहाँ पर ले लिए मैंने बाउल, उसमें डालूंगी मैं देखिए टू टीस्पून इसके वैसलीन के, मतलब सबकी क्वांटिटी जो वो सेम रखनी है हमें।
टू या थ्री के आसपास मैंने वैसलीन डाली, टू थ्री टीस्पून ही मैंने एलोवेरा जेल डाला इसमें, टू टीस्पून ही मैंने इसमें जो है वो कोकोनट ऑयल मिक्स किया है। आप अपने अकॉर्डिंग क्वांटिटी रख सकते हैं, कम ज़्यादा जितना भी आपको बनानी है क्रीम उतनी आप बनाकर रख सकते हैं इसको। इसको आप यूज़ कर सकते हैं काफ़ी दिनों तक, ढक्कन लगा कर इसको रख दीजिए फिर इस तरह से मिक्स कीजिए अच्छे से, ये क्रीम हमारी रेडी हो जाती है तीन इंग्रेडिएंट से और काफ़ी इफ़ेक्टिव है ये क्रीम, ज़रूर से बनाइएगा और बताइएगा मुझे भी कि कैसे आपको रिज़ल्ट मिल रहे हैं इसके।
तो ये देखिए क्रीम का टेक्सचर।
मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, हाथों और पैरों पर लगाइए, आपको एक दिन में ही लगाकर रिज़ल्ट पता चल जाएगा कि कितनी इफ़ेक्टिव है ये। तो इस तरह से मैं अभी अप्लाई कर लेती हूँ साथ के साथ। तो अभी मैं जस्ट नहाई थी, इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी। अभी रात के टाइम भी इसको सेकंड टाइम मुझे अप्लाई करना है पैरों पर, हाथों पे, पैरों पर, जहाँ भी आपको अप्लाई करना है आप कर सकते हैं इसको। सेफ़ है ये, क्योंकि घर के ही मतलब नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी हुई है, कुछ ज़्यादा केमिकल वगैरह यूज़ नहीं हुआ है इसमें। तो इस तरह से अच्छे से मसाज करके लगा लीजिए इसको और छोड़ दीजिए ऐसे ही। कुछ चिप चिप नहीं होती है, कुछ नहीं होता है, काफ़ी अच्छी है।
मेरी क्रीम तो होगी रेडी बनकर। आप कब बना रहे हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जल्दी से बनाइए अगर आपके पैर भी मेरी तरफ फट रहे हैं आजकल भी, गर्मियों में भी, सर्दियों में भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं जैसे भी आपको सही लगे। बट आजकल भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आजकल भी मेरे पैर तो फटते हैं भाई, गर्मियों में धूल मिट्टी से काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं पैर। तो काफ़ी टाइम हो गया था सोच रही थी, तो आज बना ही ली मैंने आखिरकार। तो अब मैं इसको डेली अप्लाई किया करूँगी रात को सोने के टाइम। धोने पहले पैर पैर जो है वो अच्छे से धो लेंगे हम, उसके बाद इसको अप्लाई करके सो जाया करेंगे। और जिसके भी आपको रिलेटिव्स में लगता है, मम्मी के, पापा के, जिसके भी पैर फटते हों, उनके साथ ये जो है क्रीम ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी बेनिफिट मिल पाए इस चीज़ का। तो करते हैं फिर ending. See you, take care, bye bye. जल्दी मिलेंगे हम नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।